हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके YouTube channel Job India में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी आपने हमारे YouTube channel Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जी हां दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए एक और परमानेंट भर्ती लेकर आ चुका हूं। बिल्कुल दोस्तों, ऑल इंडिया भर्ती है, इसमें पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। तो जी हाँ, मेरठ छावनी परिषद 2023 दोस्तों, मेरठ कंटेनमेंट बोर्ड से जी हाँ दोस्तों वैकेंसी आ चुकी है। 28 पदों पर nursing ANM, TGT, PGT, primary शिक्षक, लाइनमैन, कारपेंटर, जूनियर असिस्टेंट, इसके अलावा विभिन्न पदों पर भर्ती आ चुकी है, जिसका दोस्तों आप लोग देखोगे तो यहाँ पे Short Notification आ चुका है। तो बिल्कुल दोस्तों परमानेंट भर्ती है, सरकारी नौकरी है और इसमें पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई करोगे, जिसका दोस्तों लिंक जो है एक्टिवेट हो जाएगा 20 जनवरी से और आप लोग जो है 19 फरवरी तक फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। तो दोस्तों बता दें, नर्सिंग एएनएम के लिए परमानेंट भर्ती आ चुकी है, इसमें बिल्कुल फ्रेशर जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारे पोजीशन पर 14 प्लस पोजीशन पर 28 पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसका अभी Short Notification आ चुका है। तो इस वीडियो में दोस्तों बताएंगे क्वालिफिकेशन के बारे में। जी हाँ, नर्सिंग में क्वालिफिकेशन क्या होगी, एएनएम में क्वालिफिकेशन क्या होगी, और इसके अलावा दोस्तों वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, सैलरी के बारे में और एज क्राइटेरिया के बारे में, एप्लीकेशन फीस के बारे में और इंपॉर्टेंट डेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मेरठ छावनी परिषद से भर्ती आ चुकी है। चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले Short Notification Short Notification पर। तो दोस्तों अभी आप लोग देखिएगा तो Short Notification ओपन हो चुका है। छावनी परिषद, यहाँ पे देखिए छावनी परिषद मेरठ उत्तर प्रदेश से ये वैकेंसी निकाली गई है। और अभी दोस्तों एम्प्लॉयमेंट न्यूज में दोस्तों ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है, जिसका डेट है इकतीस दिसंबर से 6 जनवरी 2023 के बीच में नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। और यहाँ पे आप लोग चेक कर लो, पूरा एड्रेस दिया गया है। इसका नोटिफिकेशन नंबर है 1503 और डेट मेंशन है 17 दिसंबर 2022। तो cantonment board Meerut Uttar Pradesh, pin code two five triple zero one, Bharat सरकार, रक्षा मंत्रालय, government of India, ministry of defence vacancy release की गई है। इसके बाद देखिए आगे यहाँ पे दोस्तों वेबसाइट है और ये वेबसाइट है M C B dot online registration forms dot com. इस वेबसाइट पे आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन दोस्तों जारी किया जाएगा और इसी वेबसाइट पे आप लोग फॉर्म को भी अप्लाई करोगे। बाकी परमानेंट भर्ती है, सरकारी नौकरी है और पूरे भारत से आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए आपका नेम ऑफ the post दिया गया है, कौन सी पोस्ट है और यहाँ पे वैकेंसी के डिटेल्स के बारे में जानकारी दिया गया है। इसके बाद दोस्तों एज लिमिट के बारे में जानकारी दिया गया है और सैलरी के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है। देखिए दोस्तों ड्राफ्ट्समैन की यहाँ पे वैकेंसी है और ड्राफ्ट्समैन की यहाँ पे यूआर कैटेगरी में एक वैकेंसी है। इसमें 21 से 30 वर्ष एज क्राइटेरिया रखा गया है, जिसमें दोस्तों आपकी जो सैलरी होगी इसमें लेवल फोर के अंतर्गत जो है सैलरी दी जाएगी और आपकी जो ग्रेड पे होगी ये चौबीस रुपये होगी। नंबर टू यहाँ पे देखिए ट्रेसर की यहाँ पे वैकेंसी है और ट्रेसर में दोस्तों यूआर कैटेगरी के लिए एक वैकेंसी है, इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है, उन्नीस रुपये ग्रेड पे होगी और लेवल टू के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी। लाइटिंग सुपरवाइजर की यहाँ पे एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में इक्कीस से तीस वर्ष एज क्राइटेरिया है और ग्रेड पे आप लोगों की उन्नीस सौ होगी, लेवल टू के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी। लेडी आरएमओ की यहाँ पे एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में। दोस्तों जो यूआर कैटेगरी वैकेंसी है इसमें ओबीसी वाले भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं, एससी एसटी सभी लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और आरएमओ में देखोगे तो दोस्तों लेडी आरएमओ में जो है लेवल टेन के अंतर्गत आपको सैलरी मिलेगी, जिसकी ग्रेड पे यहाँ पे चौवन सौ रुपये होगी। बाकी तेईस से पैंतीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट एनएम की वैकेंसी, मिडवाइफ एनएम की यहाँ पे वैकेंसी है, एक ही वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में है और इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है। और मिडवाइफ एनएम को दोस्तों लेवल थ्री के अंतर्गत जो है सैलरी दी जाएगी, जिसकी ग्रेड पे यहाँ पे दो हज़ार रुपये होने वाली है। इसके बाद जूनियर असिस्टेंट की यहाँ पे देखेंगे तो टोटल जो है छः वैकेंसी है, जिसमें यूआर कैटेगरी के दो, यूआर कैटेगरी के लिए तीन वैकेंसी, एससी के लिए एक वैकेंसी, ओबीसी के दो वैकेंसी है और यूआर कैटेगरी के लिए तीन वैकेंसी, जिसमें इक्कीस से तीस वर्ष एज क्राइटेरिया है और एससी वो एससी को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी और ओबीसी वालों को दोस्तों दो वर्ष की छूट मिलेगी। बाकी ग्रेड पे इसकी दो हज़ार रुपये होगी और लेवल थ्री के अंतर्गत इसकी भी सैलरी यहाँ पे दी जाएगी। कारपेंटर की वैकेंसी इसमें आईटीआई वाले ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बाकी मिडवाइफ में दोस्तों एएनएम जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे, बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसके बाद देखिए कारपेंटर में आईटीआई वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे और लाइनमैन में दोस्तों आईटीआई वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आपने इलेक्ट्रीशियन में इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई कर रखे हो दो साल का तो आप लोग लाइनमैन में फॉर्म को अप्लाई करोगे। यूआर कैटेगरी के लिए एक वैकेंसी है, इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है, इसमें उन्नीस रुपये ग्रेड पे होगी और लेवल टू के अंदर आपको सैलरी दी जाएगी। और सैनिटरी इंस्पेक्टर की यहाँ पे एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, इसमें लेवल सिक्स के अंतर्गत दोस्तों आपको सैलरी मिलेगी, बयालीस रुपये ग्रेड पे होगी, इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे दोस्तों एज क्राइटेरिया रखा गया है। इसके बाद एमपीए की वैकेंसी, मोटर पंप अटेंडेंट की यहाँ पे तीन वैकेंसी है और लेवल टू के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी, उन्नीस रुपये ग्रेड पे है और इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है। नर्स की यहाँ पे वैकेंसी है और नर्स की यहाँ पे यूआर कैटेगरी में दोस्तों वैकेंसी, जिसमें इक्कीस से तीस वर्ष एज क्राइटेरिया और इसमें छियालीस रुपये ग्रेड पे होगी और लेवल सेवन के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी। और नर्स में देखिए दोस्तों, नर्स में जो है जीएनएम यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे, अभी बीएससी नर्सिंग फॉर्म को अप्लाई करेंगे, एक कंफर्म नहीं है क्योंकि जो यहाँ पे छावनी परिषद में भर्ती आ रही है कैंटोनमेंट बोर्ड में, उसमें बीएससी नर्सिंग को मौका नहीं दिया जा रहा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहोगे आप लोग। अब बाकी जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आएगी हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगी कि बीएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि बीएससी नर्सिंग बहुत ही कम चांस से अप्लाई कर पाएंगे। बाकी इस नर्स में दोस्तों जीएनएम जो है हंड्रेड परसेंट फॉर्म को अप्लाई करेंगे, जीएनएम को यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। बाकी कंपाउंडर की यहाँ पे वैकेंसी, कंपाउंडर की यहाँ पे एक वैकेंसी, इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे क्राइटेरिया है, इसको भी लेवल फोर के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी और चौबीस रुपये ग्रेड पे होगी। बाकी दोस्तों असिस्टेंट टीचर की यहाँ पे वैकेंसी, टीजीटी की यहाँ पे वैकेंसी है, छः वैकेंसी है और इसमें हिंदी, हिंदी में एक वैकेंसी है।
इंग्लिश में एक वैकेंसी, मैथमेटिक्स में एक वैकेंसी, साइंस में एक वैकेंसी, सोशल साइंस में एक वैकेंसी, कॉमर्स में एक वैकेंसी है। तो ऐसे करके दोस्तों हर सब्जेक्ट में एक एक वैकेंसी, छः वैकेंसी है। और इक्कीस से तीस वर्ष यहाँ पे एज क्राइटेरिया है। साथ ही ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एस सी एस वालों को दोस्तों पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। लेवल सेवन के अंतर्गत सैलरी मिलेगी और इसकी जो ग्रेड पे होगी छियालीस रुपये ग्रेड पे होगी। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी टीचर की यहाँ पे दो वैकेंसी you are category के लिए, एक वैकेंसी दोस्तों ओबीसी के लिए है और इसमें इक्कीस से तीस वर्ष एज क्राइटेरिया है। ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी। लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी और इसकी जो ग्रेड पे है बयालीस रुपये होगी। बाकी नीचे आओगे तो यहाँ पे देखोगे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में जानकारी दिया गया है। जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस है और एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे रखा गया है। ये इंपॉर्टेंट डेट है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट डेट दोस्तों गलत है और क्योंकि अभी जो वेबसाइट है और यहाँ पे जो वेबसाइट दिया गया है ये ये दोस्तों वेबसाइट, इसी वेबसाइट पे हम लोग लेके चलते हैं। इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखोगे तो ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है, रजिस्ट्रेशन पोर्टल है, आप लोग ऊपर देख भी सकती हो। ये दोस्तों वेबसाइट, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, वहाँ पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आओगे तो अभी दोस्तों आप लोगों का जो है इंपॉर्टेंट डेट दिया गया है। इसी वेबसाइट पे दोस्तों आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन पब्लिश किया जाएगा, जो कि 19 जनवरी को दोस्तों या 20 जनवरी को आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन इस वेबसाइट पे पब्लिश किया जाएगा। बाकी 20 जनवरी से आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो। 20 जनवरी को दोस्तों आप लोगों का लिंक यहाँ पे एक्टिवेट होगा और आप लोग जो हैं 19 फरवरी तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे दिया गया है, आप लोग अच्छे से देख लो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।